आप देख रहे हैं seedhi baat, मैं हूं Rahul Kanwal और आज मेरे खास मेहमान हैं वरिष्ठ congress नेता digvijay singh. सर, स्वागत है आपका। चुनाव का आगाज हो चुका है, बहुत जल्द पहला फेज होने वाला है और उससे पहले लग रहा है कि congress इस वक्त एक डूबती हुई नैया की तरह है। एक के बाद एक congress के नेता छोड़कर bjp में जा रहे हैं। क्या संदेश जा रहा है इससे जनता को कि congress का जो टेन्योर है वो खत्म?
Rahul Kanwal जी, जो लोग सत्ता की राजनीति करते हैं, जो लोग स्वार्थ की राजनीति करते हैं, जो निजी स्वार्थ की राजनीति करते हैं, उनके लिए ये महत्वपूर्ण नहीं वो किस पार्टी में जाएं। और ऐसे लोग राजनीति में देश की सेवा के लिए नहीं, स्वार्थ के लिए आते हैं।
तो ऐसे लोग आपने अपनी पार्टी में क्यों भर रखे थे?
तो सभी जगह हैं, सभी जगह हैं, congress में भी हैं, भाजपा में भी हैं। वो लोग आज इस देश की राजनीति में होना चाहिए जो अपनी विचारधारा के लिए मर मिटे, अपनी विचारधारा के लिए डटे रहें।
नहीं।
मैं पहला चुनाव लड़ा था सन 77 में, congress पार्टी की हवा खिलाफ थी। लोकसभा के इलेक्शन में congress का सफाया हो गया था। मेरे घर वालों ने मना किया कि तुम चुनाव मत लड़ो। मैंने कहा मैं लड़ूंगा तो congress पार्टी से लड़ूंगा। कहा, उन्होंने कहा था स्वतंत्र इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ो। मैंने कहा नहीं, मैं congress पार्टी से लड़ूंगा।
नहीं नहीं, आपकी आपकी वफादारी पे सवाल नहीं है।
इस सुन लीजिए, सुन, राहुल मेरी बात सुन लीजिए। तो ये जो लोग, वो लोग हैं, वो हैं जो कि स्वार्थ की राजनीति करने आए हैं, सत्ता की राजनीति करने आए हैं, इसलिए ये लोगों का आने जाने का कोई मतलब नहीं है।
नहीं, पर राजनीति सबसे बेहतर नेता समझते हैं। नेता को मालूम होता है कि राजनीतिक हवाएं किस दिशा में चल रही हैं, कौन जीत रहा है, कौन हार रहा है। इतने सारे नेता एक के बाद एक congress छोड़ के bjp में दौड़ते हुए जा रहे हैं, इसका यह मतलब कि ये नेता मानते हैं कि आप हार रहे हैं, bjp जीत रही है, है कि नहीं?
तो, तो जसवंत सिंह जी क्यों बाहर जा रहे हैं?
नहीं, वो अलग बात है, वो उस पर मैं आ रहा हूं क्योंकि वो अपनी पार्टी से नाराज हैं।
वो क्यों अलग बात?
लेकिन ऐसे ऐसा तो सर चालीस साल हो गए आपको राजनीति में,
ऐसे कई भाजपा के लोग हैं, ऐसे भाजपा के कई लोग हैं छोड़ के जा रहे हैं।
चालीस साल हो गए, कितनी बार आपने देखा है कि किसी पार्टी ने किसी कैंडिडेट को टिकट दे दिया, वो बड़ी पार्टी ने किसी कैंडिडेट को टिकट दे दिया और वो कैंडिडेट टिकट मिलने के बाद भाग के छोड़ के चला गया।
तो देखिए, स्वार्थ की ऐसा है, कई ऐसे लोग होते हैं जो पैसा लेकर इधर उधर हो जाते हैं, तो स्वाभाविक हर तरह के लोग होते हैं।
अमूमन नहीं होता ऐसा। तो आप कह रहे हैं कि वो congress नेता पैसा ले रहे हैं bjp, क्या सबूत है आपके पास?
हो सकता है, हो सकता है, स्वाभाविक।
आप ऐसे ही कह देते हैं, कॉन्स्पिरेसी थ्योरी छोड़ देते हैं, सबूत है नहीं आपके पास।
नहीं, मैं, मैं ऐसा है, ऐसा है कि जो व्यक्ति अपने विचारधारा को छोड़कर जिसने आपको सब कुछ दिया, अब पाल साहब का जगदम्बा पाल के देख लीजिए, वो पिछले पाँच साल बड़े दृढ़ता से congress के पक्ष में और मोदी और भाजपा के खिलाफ बोल रहे थे।
और रातों रात पलट गए, अब मोदी उनका खुदा हो गया। ये क्या राजनीति है?
क्यों हुआ आपके हिसाब से?
ये राजनीति, ये तो स्वार्थ की राजनीति हो गई।
पैसे मिले उनको bjp से?
मैं नहीं कहता क्या मिला, लेकिन स्वार्थ की राजनीति हो गई।
नहीं, लेकिन दूसरी स्थिति यह है कि एक तो लोग छोड़ के जा रहे हैं congress को bjp में, और दूसरे जो कांग्रेसी नेता हैं, बड़े बड़े नेता भी हैं, वो लड़ना ही नहीं चाह रहे। वो कह रहे नहीं हम नहीं लड़ेंगे। मतलब अमरिंदर सिंह को लगभग जबरदस्ती करके लड़ाया गया।
कौन? लड़ रहे? ऐसा नहीं।
वो बहाने मार रहे थे कि मेरी पत्नी लड़ रही है, वहां पे सीट फंसी हुई है, मुझे उस पर नजर डालनी है।
उन्होंने उन्होंने कभी नहीं उन्हों, उन्होंने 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 कभी मना नहीं किया।
सर खबरें तो हमें भी आती है, जबरदस्ती करके गांधी परिवार ने उनको लड़वाया।
वो अब खबरें आपके आपके पास आप आपके खब आपके आपके खबरों का चैनल वन ट्रैक है।
हाँ हाँ हाँ।
डबल ट्रैक होना चाहिए खबरों का चैनल। अमरिंदर सिंह ने कभी मना नहीं किया कि वो जेटली के खिलाफ चुनाव नहीं लड़ेंगे।
सर वो उन्होंने बयान ही दिया कि नहीं मैं शुरू में नहीं लड़ना चाह रहा था क्योंकि परनीत कौर का जो उनकी बीवी है पटियाला में चुनाव फंसा है, वहां पे मेहनत करने की जरूरत है, वो लड़ना ही नहीं चाह, जबरदस्ती करके धकेला जा रहा है उनको।
हाँ स्वाभाविक है स्वाभाविक है। नहीं जा नहीं धकेला नहीं गया उन्होंने स्वीकार किया क्या लड़ूँगा? लड़ रहे?
नहीं, क्योंकि कितने सारे जो कांग्रेसी नेता हैं जो लड़ने चाहिए उनसे प्राइवेट में बात कीजिए, वो कहते हैं नहीं यार हम तो सोच रहे हैं 2014 में हारने के बाद क्या करेंगे, ये करेंगे वो करेंगे। तो इस तरह से मनोबल डाउन क्यों है?
ऐसे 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 लोग वो लोग हैं जो कमज़ोर दिल के लोग हैं।
हाँ। लेकिन हैं ऐसे आपके पार्टी में और एमपीज हैं, आपके मंत्री हैं।
सब पार्टी में होते हैं सब सब सब, सब पार्टी में होते हैं कहाँ नहीं होते हैं?
नहीं, पर इतना मोराल डाउन क्यों है सर? चुनाव होने वाले लड़े तो सही, congress लड़ाई में नजर नहीं आ रही है।
अरे कहाँ किसने आपको कह दिया? हमारी लड़ाई चारों तरफ़ है और हम हमारी लड़ाई विचारधारा की लड़ाई कोई व्यक्तिगत लड़ाई थोड़ी ना है।
नहीं, ये बताइए कि प्रधानमंत्री ने अब तक जब से कैंपेन शुरू हुआ एक बार प्रचार किया है जाके, क्या आप मानते हैं कि प्रधानमंत्री अब एक लाइबिलिटी बन गए, उनसे आप प्रचार करा ही नहीं रहे बेचारे ने? एक दफा वो खबरें छप रही हैं कि प्रधानमंत्री ने तय कर लिया कि किस तारीख को अपना घर छोड़ के जाने वाले हैं, शीला दीक्षित के घर में जा रहे हैं, उनको लग रहा है कि हार तय है इसीलिए अभी घर छोड़ना चाह रहे हैं,
अरे तो स्वाभाविक है। जब नहीं नहीं ऐसा ऐसा नहीं है। उन्होंने साफ़ कह दिया है कि सरकार हमारी बनेगी भी तो वो अगले प्रधानमंत्री के उम्मीदवार नहीं है।
तो प्रचार क्यों नहीं कर रहे?
प्रचार कर रहे हैं। अभी असम असम में आज आज ही गए।
प्रधानमंत्री हैं आपके 10 साल के, एक दफा, एक दफा सर, सर पर कितने दिनों से मोदी कब से प्रचार कर रहे हैं, राहुल कब से प्रचार कर रहे हैं, ये प्रधानमंत्री घर पे काहे बैठे हैं?
अरे तो अब चुनाव प्रचार तो अब चालू हुआ है। हाँ तो हाँ तो ठीक कर रहे तो सोनिया जी ने भी प्रचार अभी शुरू नहीं किया था क्योंकि अब अब वो प्रचार करेंगे, कैंपेन अब चालू हो रहा है हमारा।
क्यों सर? पर ये तो
और एक ऐसा है, मुझे बताइए आडवाणी जी ने कितनी मीटिंग करी है?
वो बड़ी दिक्कत की बात है bjp के लिए।
क्या सुनिए, सुषमा स्वराज जी ने कितनी मीटिंग की है?
नहीं तो आप कह रहे हैं कि जो आडवाणी की हालत bjp में, सोनिया की हालत वो congress में है, फिर
ऐसा नहीं है। मैं ये कह रहा हूं कि जब चुनाव का कैंपेन अब शुरू हुआ है तो अब मीटिंग्स होगी। अभी अभी हाँ राहुल गांधी हमारी पब्लिक मीटिंग कर रहे हैं।
तो मोदी तो मीटिंग पे मीटिंग किए जा रहे हैं, रैली तो रैली किए जा रहे हैं।
हाँ हाँ तो राहुल गांधी भी राहुल गांधी भी मीटिंग पे मीटिंग करे जा रहे हैं, रैली पे रैली करे जा रहे हैं और उसका जवाब भी दे रहे हैं।
नहीं तो मोदी की रैली में तो बड़ी लंबी चौड़ी भीड़ लगती है, राहुल की छोटी छोटी सभाएं होती हैं।
ऐसा है, नरेंद्र मोदी की सभाओं में एक एक सभा में 25 से 40 करोड़ रुपए तक खर्च होता है।
क्या सबूत है आपके पास?
मेरे पास इसलिए सबूत है क्योंकि खुद उनके कई लोगों ने बताया है कि कई सैकड़ों तो हजारों तो बस और गाड़ियां तय की जाती हैं।
वो तो congress भी लेती है बस।
रेल रे, रे, railway line railway railway book special train चलाते हैं, इतना पैसा।
नहीं, क्योंकि लोगों में उत्साह है, वो आना चाहते हैं।
अरे वो पूंजीपतियों के के उम्मीदवार हैं और पूरे पूंजीपतियों ने अपना खजाना नरेंद्र मोदी के लिए खोल दिया है।
आप एक बड़ी रैली क्यों नहीं कर, दस लाख लोग ला सकते हैं राहुल गांधी और congress, दस लाख लोगों की भीड़।
हम लोग हम लोग 10 लाख लोगों की एक रैली करने के बजाय एक लाख की 10 रैली करना पसंद करेंगे।
तो आपका मानना है कि मोदी की स्ट्रैटेजी गलत है? नहीं, क्योंकि एक शो ऑफ स्ट्रेंथ है, शक्ति प्रदर्शन है
मेरा कहना ये वो वो ऐसा है, हमने एक बात बताऊं राहुल, मुझे करीब 40 साल से ज़्यादा का तजुर्बा है, बहुत बड़ी बड़ी मीटिंग मैंने देखी है और नतीजा उल्टा हुआ है।
आपके हिसाब से।
ना 1977 में मैं एक बड़ा साधारण सा कार्यकर्ता था। श्यामाचरण शुक्ला जी मुख्यमंत्री थे, संजय गांधी जी की रैली हुई थी भोपाल में, इससे बड़ी रैली कभी देखी नहीं, लेकिन दो महीने के बाद चुनाव में congress का सफाया हो गया था।
तो आप कह रहे हैं कि bjp पैसा देके लोग ला रही है और ये आपको वोट देंगे जाके?
देखिए, हर हर रैली हर रैली में पानी बहाया जा रहा है नरेंद्र मोदी जी द्वारा। आज हालत ये हो गई है राहुल, bjp है कहां? मोदी सरकार, मोदी आज भाजपा से बड़ा है, मोदी आज संघ से भी बड़ा है, मोदी के सामने सबने घुटने टेक दिए। आज जरा किसी भाजपा के पुराने नेता को जरा खरोच के देखो तो उसकी दिल में क्या गुजर रही है।
नहीं, क्योंकि संघ ने तो बोला कि नमो नमो बंद करो, उन्होंने
बिल्कुल ठीक कहा, नमो की आपत्ति मेरी, इसलिए मैंने आज आज आपके मीटिंग में कहा कि नमो नमो होता क्या है। नमो हमारे लिए धर्म में हर मंत्र का एक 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 उसका संबंध रखता है।
नहीं, पर मोदी कह रहे हैं, मैं थोड़ी कह रहा हूं, अगर मेरा कोई प्रशंसक कह दे, उन्होंने रोका, ट्वीट किया, उन्होंने कहा कि हर हर मोदी रोको, जब शंकराचार्य बोले।
अब तो रोकना चाहिए ना। कब, अरे कब कब किया, कब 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 किया? जबकि जबकि शंकराचार्य जी ने विरोध किया और संघ ने विरोध किया, तब तो पहले क्यों नहीं विरोध किया? आज हालत यह है कि माननीय राजनाथ सिंह जी पोस्टर अपना लगाते हैं और आधे घंटे में वो पोस्टर हट जाता है और मोदी का पोस्टर लग जाता है। ये हालत है।
नहीं तो आपको लग रहा है कि मोदी ने bjp पे कब्जा कर लिया है?
अरे पूरा कब्जा है मोदी का। टिकट कौन तय कर रहा है? अब सुषमा स्वराज कह रही है कि मैं तो उस मीटिंग में थी ही नहीं जबकि जसवंत सिंह जी का टिकट कटा। राजनाथ सिंह जी कह रहे हैं कि वो मीटिंग में थी। अब ये तय करें। हालत यह है कि नरेंद्र मोदी ही पूरे कैंडिडेट तय कर रहे हैं और नरेंद्र मोदी के बिना भाजपा में पत्ता नहीं हिल रहा है। अब तो हालत ये हो गई है, लोगों से कहा है चुन लो, या तो कमल को चुन लो या मोदी को चुन लो।
नहीं, पर हकीकत यह भी है भाजपा की इस वक्त कि अगर भाजपा कोई जिता सकता है तो वो मोदी जिता सकता है।
ये यही मैं आपसे कहता हूं, वो भाजपा जो कि आपका अपनी संगठन शक्ति पर गर्व करती थी, वो भाजपा जो कहती थी कि हमारी संगठन शक्ति मजबूत है, संगठन मजबूत है, आज उसने पूरी पार्टी आज साष्टांग दंडवत करी हुई है मोदी के सामने।
आप लड़ना चाहते हैं मोदी से?
मैं congress का एक सिपाही हूं और मोदी क्या, मोदी के खुदा से भी लड़ सकता हूं।
नहीं तो क्यों नहीं पार्टी फैसला कर रही वाराणसी का?
तो आप पार्टी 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 से पूछिए, मैं तो पार्टी थोड़ी ना हूँ, सीईसी का मेंबर मैं नहीं हूँ।
आप कब से बोले चले जा रहे हैं कि नहीं, पार्टी तो आप ही हैं। नहीं नहीं, क्यों नहीं, लेकिन आप पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं, पार्टी हर बड़े मुद्दे पे आपकी राय लेती है।
हाँ है ना, हाँ इस इसमें इस
आप कहे चले जा रहे हैं कि आप लड़ना चाह रहे हैं, पार्टी आपको टिकट नहीं दे रही है।
नहीं, ऐसा मैंने ही नहीं कहा कि लड़ना चाह रहा हूँ, मैंने कहा है कि अगर लड़ने के लिए कहा हो गया तो मैं तैयार हूँ।
हाँ, तो क्यों नहीं पार्टी फैसला कर पा रही?
अरे आप आप उस व्यक्ति से पूछ रहे हैं जो कि सेंट्रल इलेक्शन कमेटी का मेंबर नहीं है, उस आदमी से पूछ रहे हैं जिससे किसी ने सलाह मशवरा किया नहीं है।
तो आप हरा पाएँगे मोदी को?
अरे आप ये फैसला तो होने दीजिए कि congress पार्टी का कैंडिडेट वाराणसी, देखिए ऐसा
नहीं, पर आपने भी तो कुछ सोचा होगा। मतलब आपकी सांकेतिक, अगर फर्ज कीजिए आपको टिकट मिलती है वाराणसी की, सांकेतिक लड़ाई होगी कि हराने की लड़ाई होगी?
हराने की लड़ाई होगी।
हरा पाएँगे, आपको विश्वास है?
जो व्यक्ति मुख्तार अंसारी जैसे कैंडिडेट से bjp के मुरली मनोहर जोशी जैसा व्यक्ति केवल सत्रह हजार से वोट से जीता है, तो मोदी को ना बनारस को जानते हैं, ना बनारस के लोग मोदी को जानते हैं। और बनारस के लोगों के सांप्रदायिक सद्भाव न एक नज़ीर है। जब हनुमान जी के मंदिर में बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था, लोग समझते थे राइट्स हो जाएँगे शहर में। वहाँ के मिश्रा जी ने, उनके जो व्यवस्थापक हैं हनुमान मंदिर के, और मुफ्ती साहब ने मिलकर उस शहर को जलने से बचाया था। ये आत्मा है वाराणसी की।
नहीं, क्योंकि आपके बड़े लंबे संबंध है वाराणसी से, वहां पे लोग आपको जानते हैं, आप वहां पे काम करते हैं, अच्छा नेटवर्क है आपका, तो आपको लग रहा है कि इस वजह से आप हरा पाएंगे?
हमारे
क्योंकि मोदी वाराणसी में अगर आप लोगों से बात कीजिए, मोदी की एक हवा है, लहर है, किसी से भी बात कीजिए लग रहा है कि मोदी मय हो गया है पूरा वाराणसी। अब मुस्कुरा रहे हैं आप, हकीकत है ये, किसी से भी उठा के आप बात कर लीजिए।
आप गए वाराणसी?
मैं, हमारे जितने भी सहयोगी गए हैं, मैं जा रहा हूं, अगले ही हफ्ते हम जा रहे हैं।
मैं तो आपसे पूछ रहा हूं। अच्छा ओके ठीक है, मैं दूसरी बात कह रहा हूं।
हाँ,
congress के पास वाराणसी में ही राजेश मिश्रा हैं जो 2004 में चुनाव जीते थे, अजय राय हैं जो कि सिटिंग एमएलए हैं और सवा लाख डेढ़ लाख वोट उनको पिछले चुनाव में मिला था, हालांकि समाजवादी पार्टी से लड़े थे। और हमारा वहाँ संगठन मौजूद है, वहाँ पर congress ने काम किया है। वहाँ के जो बुनकर लोग हैं उनके कर्जा माफ़ी करने के लिए राहुल गांधी जी ने पैरवी की है और तीन हज़ार करोड़ का कर्जा भी माफ़ कराया है। उनके लिए जो इंपोर्टेड यान वहाँ से आता है, जो कि चाइना का यान आता है, उसके उन्होंने इंपोर्ट ड्यूटी कम कराई थी ताकि उसका धंधा चल जाए। वहाँ के मछुआरों की लड़ाई congress पार्टी ने लड़ी है और हर तरह से हम लोगों ने वहाँ की आत्मा को समझा है। और आज वहाँ पे पिछले कई वर्षों से महापौर भाजपा का, विधायक भाजपा का, सांसद भाजपा का, क्या कर लिया भाजपा ने?
congress और आम आदमी पार्टी लग रहा है कि तालमेल के साथ इस चुनाव में मोदी के खिलाफ लड़ रहा है, क्योंकि लग रहा है कि एकदम प्लानिंग के साथ दोनों की एक जॉइंट स्ट्रेटेजी है मोदी को हराने की।
राहुल जी एक बात समझ लीजिए, मैंने हमेशा कहा है कि अरविंद केजरीवाल जी के जो संघ के साथ उसके संबंध हैं वो इस बात से प्रमाणित होते हैं कि विवेकानंद फाउंडेशन, इंटरनेशनल फाउंडेशन की बैठक हुई थी वहाँ 2010 में, जहाँ गोविंदाचार्य जी, अजीत डोभाल जी और अरविंद केजरीवाल जी, बाबा रामदेव और श्री श्री रविशंकर महाराज को मीटिंग करी थी और करप्शन के इशू को लेकर ये प्लान बना था।
सर अब करप्शन उन्होंने छोड़ दिया, अब तो मोदी के खिलाफ है उनका कैंपेन, करप्शन वो भूल गए,
सुन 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 अरे अरे सुन सुन लो सुन लो सुन लो, ये बात समझ लो। और रामलीला ग्राउंड में अन्ना हजारे के पूरा जो फ्रेमवर्क था वो संघ का था, bjp का सपोर्ट था। ये मानते हैं कि नहीं मानते हैं?
ये तो पुरानी बातें हो गई।
तो बात नहीं, वो वो जेनेसिस वो है। और केजरीवाल जी के संबंध संघ के साथ क्या है आप कभी नहीं समझ पाओगे। सो आज भी है, मैं आपको बताता हूं, मैं बताऊंगा।
आ, आज भी है, कैसे?
आप देखिए, हमेशा मेरी बात को लोग विश्वास नहीं करते, लेकिन शुरुआत बा, बाद में सही निकलता है।
सही बात है, शुरुआत में, एंड में सही निकलती है।
तो इसलिए मैं आज से आप कह रहा हूं, ये एक सोची समझी साजिश है संघ की कि एक तरफ हार्ड कोर रिजिड लाइन लो मोदी, दूसरा congress को कमजोर करने के लिए केजरीवाल को प्रमोट करो, जो कि एक सेक्युलर फेस है, सेक्युलर लाइन है, ताकि congress मुक्त भारत का उनका एजेंडा पूरा हो। ये एजेंडा मोदी का एजेंडा है और संघ का एजेंडा है।
नहीं तो आप कह रहे हैं कि केजरीवाल कितनी बड़ी दूर की सोच रहे हैं आप, बताइए, कमाल की बात है, पहली दफा सुनी है मैंने ये थ्योरी।
मैं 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 रा, राहुल जी पहली बार नहीं, मैं तो हमेशा कह रहा हूं, लोग मेरे बात नहीं मानते।
तो आप कह रहे हैं कि आज भी केजरीवाल जो कर रहे हैं वो मोहन भागवत के कहने पे कर रहे हैं।
आज भी आज आज भी कोई आज भी केजरीवाल जो हैं संघ के खिलाफ एक शब्द नहीं बोलेंगे। आज भी केजरीवाल रिजर्वेशन के इशू पर एक शब्द नहीं बोलेंगे।
सर ये बताइए कि अशोक चव्हाण को आपने टिकट क्यों दी? इतनी बड़ी बड़ी बात है राहुल गांधी ने की कि करप्शन नहीं होना चाहिए, करप्ट नेताओं को टिकट नहीं मिलनी चाहिए, आदर्श की रिपोर्ट आई, उन्होंने बोला कि पृथ्वीराज चव्हाण को कार्रवाई करनी चाहिए। इन सब चीजों के बावजूद जब टिकट देने की बारी आई तो आपने बोला अशोक जी नांदेड़ से तो आप ही जिता सकते हैं, ये लीजिए आपकी टिकट। कहां गई आपकी नैतिकता?
राहुल जी, मैं तो हमेशा इस बात को कहता रहा हूं, आज भी इस बात पे कायम हूं, हम लोगों के देश में every man is innocent till proved guilty.
Sir report है उनके खिलाफ, सरकार की रिपोर्ट,
सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए कि अशोक चव्हाण के खिलाफ आज भी किसी भी अदालत में कोई उनके खिलाफ केस नहीं है।
रिपोर्ट है उनके खिलाफ, ऐसी रिपोर्ट जिसमें राहुल गांधी ने पृथ्वीराज चव्हाण को कहा कि कार्रवाई कीजिए, उस आदमी को जाके आप टिकट दे देते हैं।
अरे रिपोर्ट रिपोर्ट रे, रे, रिपोर्ट तो रे, रे, रिपोर्ट तो एफआईआर में आपके खिलाफ जाके दर्ज कराया हो।
नहीं, फर्क है। एफआईआर इनिशियल इंफॉर्मेशन रिपोर्ट होती है, यहां तो पूरी मामले की जांच हुई, पड़ताल हुई, एक ऐसी कमेटी द्वारा जो सरकार ने गठित की, उसके बाद जो फैसला आया उसमें वो गुनहगार पाए गए और आपने जाके उनको संपादी टिकट।
ये जनता को निर्णय करने दीजिए।
ये यही तो बात है, क्योंकि वो जीत सकते हैं वहां पे, उनकी जात मजबूत है, उनकी पकड़ कंस्टिट्यूएंसी में मजबूत है, तो गए भ्रष्टाचार के जितने भी आरोप है पानी पीने।
एक बात मैं जानता हूं कि अशोक चव्हाण ने कोई निर्णय अपनी तरफ से नहीं लिया।
जी, तो क्यों उनको गुनहगार पाया गया आदर्श रिपोर्ट में?
जो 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 मेरी बात सुन लीजिए, सुन सुन लीजिए ना।
गुनहगार पाए गए कि नहीं रिपोर्ट में?
रेवेन्यू मिनिस्टर थे और रेवेन्यू मिनिस्टर के नाते उनके पास जो फाइल नीचे से रेवेन्यू सेक्रेटरी ने बना के भेजी, जो कलेक्टर ने बना के भेजी, उस पर उनके उनका उन, उन्होंने क्या उन्हों, उन्होंने राहुल राहुल Rahul Kanwal जी Rahul Kanwal जी, क्या अशोक चव्हाण जी ने सेक्रेटरी रेवेन्यू के नोटिंग को ओवर रूल करके कोई स्पेशल कंसेशन दिया क्या?
सर ये सब बातें की गई सर, रिपोर्ट एक, एक सर कमीशन बैठा, कमीशन ने जांच की, ये सब तथ्य रखे गए, उसके बावजूद उनको गुनहगार पाया गया। सर सवाल वो नहीं है, सवाल यह है कि इन सब सवालों के जवाब तलाशे जा चुके हैं, उसके बाद एक सरकार द्वारा गठित कमेटी ने उनको गुनहगार पाया है।
सवाल यही है। मैं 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 भी मंत्री रहा हूं, मैं भी मंत्री रहा हूं, मैं भी मुख्यमंत्री रहा हूं।
सर नैतिकता का जो मुखौटा है उसकी धज्जियां नहीं उड़ जाती।
अरे सुन तो लीजिए महाराज, सुन तो लीजिए महाराज, मैं ये आपसे कह रहा हूं कि उन्होंने अगर सरकारी कर्मचारी अधिकारियों जिनका कि कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है कि मंत्री को सही सलाह कानून और संविधान के अंतर्गत दें, उसके अंतर्गत वो अपना निर्णय लें। उनकी सलाह को उन्होंने इंडोर्स किया मंत्री ने। अगर अरे
सर ये सब बातें हो चुकी हैं, जांच हो चुकी है, ये तो शुरुआत की बात है। जांच होने के बाद जनता पर छोड़ना ये बड़ा आपको कन्वीनियंट साबित होता है, क्योंकि ऐसे तो आप किसी बड़े गुंडे को दे दो, उसकी मजबूत पकड़ हो।
आप छोड़िए, जनता पे छोड़िए। आप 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 आप, आप कोई आप कोई प्रोसिक्यूटर हैं क्या उसके?
नहीं, प्रोसिक्यूटर हम नहीं, यहां पे जांच हो चुकी है, जो गुनहगार पाया गया है उसको टिकट दी है, ये हकीकत है और नैतिकता के मुखौटे पे सवाल है।
congress ने आज तक किसी भी आज आज Aajtak भी किसी भी कन्विक्टेड आदमी को टिकट दिया हो तो मुझे बताइए।
चलिए, आपने अपनी बातें रखी, हमने अपने सवाल पूछे, अब ना आप फैसला करने वाले हैं ना मैं, देश की जनता फैसला करेगी।
धन्यवाद धन्यवाद, करेक्ट, धन्यवाद।
लेकिन मैं फिर भी कहूंगा कि जीत उनके गुनाहों को जस्टिफाई नहीं करती, जिन गुनाहों के लिए वो दोषी पाए गए हैं उन पर जांच होनी चाहिए।
मैं भी आपको मैं भी मैं मैं भी आपको कहूंगा, उंगली दिखा के आपको, मैं भी आपको उंगली दिखा के कहूंगा कि सोलह मई 2014 का इंतजार करिए।
चलिए देखते हैं क्लब 160 सही साबित होता है, मिशन 272 साबित होता है, या congress का नया क्लब स्टार्ट हुआ है क्लब 75, और उसमें कौन साबित होता है।
क्लब 75 आप ही ने बनाया हुआ है।
हमने नहीं कुछ बनाया, लेकिन कौन उसमें शामिल होता है कौन नहीं, ये पता चलेगा।
Thank you, thank you, धन्यवाद, धन्यवाद।
Digvijay जी, आपने seedhi baat के लिए वक्त दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।